नमस्कार में कशिश आये जानते हैं नब्वे दशक की उन आक्ट्रिस के बारे में जिनके काफी देचर्चे दिव्या भारती एक भारती फिल्म अभी नीत्री थी उन्हों निस नब्वे की शुरुवाती दिनों में कई व्यावसाई की रूप से सफल हिंदी और टेलगु भा नाम मीता भारती था दिव्या भारती के अपने पिता की पहली शादी से हुई संतांग थी उन्हें एक छोटा भाई और कुनाल और एक चोटी बहन पूरम भी है अपने शुरुवाती वर्षों में दिव्या भारती अपने चुलबुले व्यक्तित के लिए जानी जाती थी और सब लोग उन्हें गोडिया कहते थे दिप्या भारती ने बहुत चोटी उम्र में फिर्मों में केरियर की शुरुआत की और 14 साल की उम्र में उनकी प्रयास शुरू हो गई थी कई आसफल प्रयासों के बाद उन्होंने 16 वर्ष की उम्र में सफल तेलगू फिल्प बॉबली दाजा से सन 1990 में की शुरुवाती समय में भारती को कम महत्प वाली भूमिकाई दी जाती थी फिल्मी सफर में उन्हें सफलता हिंदी विश्व मात्मा से मिली इसी फिल्म के साथ सबंदर पाइप गाने से उन्हें अलग पहचान मिली दिव्या भारती ने शोला और शब्नम और दीवाना जैसी फिल्मों में शारुख खान, गोबित्ना और रिशी कपूर जैसे प्रश ना कभी तूटने वाला रिकॉर्ड बना गए उनकी अंतिम पूरी की हुई फिल्में सह अभिनेता से कमाल सदनाह के साथ रंग और अभिनेता जैकी शौफ के साथ शत्रंज थी जिनने दिव्या भारती के मिर्तियों के बाद रिलीज किया गया दिव्या भारती को अपने संप करियर का भी समाथ हो गया उनकी मृतियों काफी चोटी उमर में हुई शोला और शब्नम की शूटिंग में गोविंदा के माध्यम से दिव्या भारती की मुलकाद साजिद नादियावाला से हुई और जल्द ही दोनों एक दूसरे के साथ प्यार में पढ़ गए 10 मई 1992 को दि अबग रात को 11 बजे दिव्या भारती मुंबई के वर्सोवा के अपने तुलसी अपाइटमेंट की पांचवे मंजल की बालकनी से गिर गए उन्हें कपूर अस्पताल में अपात काली विवाग में ले जाया गया जो डॉक्टर उन्हें उन्हें मृत घोशित किया तकाल का माफिया के साथ भागिदारी याइबाद का सत्मा यह सब शामिल है जाच 1998 में मुंबई के पुलिस ने की और मृत्यू के कारण आसमिक मृत्यू के रूप से बताया गया लेकिन उनकी मृत्यू का असली कारण आज भी रहस्य बना हुआ है 7 अप्रिल 1993 को मुंबई के विले पारले के शिंशान में उनका अग्दिम संसकार किया गया देवया भारती की पूरी फिल्में में से दो रंग और शतरन चुपनी मृत्यू के दो महीने बाद रिलीज हुई जब उनकी मृत्यू हो गई थी उन्होंने अनिल कपूर के साथ फिल्म लाडला के आदे से जादा भाग को चर्चित कर लिया था लेकिन बाद में श्री देवी को उनकी बूमिका में पूर्ण किया गया उन्होंने कई अन्य फिल्मों में जगा दी गई जिसने उन पर मोहु दिव्या भारती के समान थी इसलिए उनके लिए फिल्म से कुछ दर्शकों को और द्रिश्यों के लिए भी पूरा किया दिव्या भारती के जीवन के अधार पर एक फिल्म लब विहाइंड दी बॉर्डर पाइप लाइन में थी लेकिन कभी बनाई नहीं गई थी चाहे दि सारी चहादों की दिलों पर राज कर रहे हैं आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद